जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग सब। तो आज हमारे पास न्यू Tvs Raider और जो ये जो है मॉडल है ये नया वाला है, आप लोग देख सकते हो। इसमें TFT meter console लगा हुआ है। तो इसमें आप लोग GPS कैसे एक्टिव कर सकते हो वो मैं आज आपको इसमें बताऊंगा। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हो इसका मीटर कंसोल कितना शानदार, और यहाँ पे आपको जो है मेन्यू मिल जाता है जिससे आप लोग इस मीटर को कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पे इको मोड और स्पोर्ट मोड राइड, और इधर जो है आप लोग जो वॉइस कमांड है वो आपकी इस बाइक को दे सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छे फीचर्स है। बाकी यहाँ पे अभी आपको पहले मीटर कंसोल दिखा देता हूँ। वैसे तो इसके सारे फीचर मैंने आपको बताए हुए हैं, इसमें क्या कुछ मिलता है। पहले आपको फिर भी मैं एक बार वापस बता देता हूँ। देखिए न्यूट्रल लाइट ऊपर झिलमिला रही है, जगमग उजाला सा हो रहा है। बाकी यहाँ पे आपको इको मोड, स्पोर्ट मोड, दो मोड मिल जाते हैं। दोनों का जो एनिमेशन है वो काफ़ी अलग है, आप लोग देख सकते हो। उसका थोड़ा डार्क आता है और जो इको मोड है इसका थोड़ा लाइट आता है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको जो है एक बार मैं ऑन ऑफ करके भी दिखा देता हूँ ताकि आपको जो है एग्जैक्ट पता चल सके। ये आप लोग देख सकते हो काफ़ी शानदार एनिमेशन है। और साइड में आप लोगों ने देखा ही होगा आपको जो ABS sorry engine malfunction light है और जो न्यूट्रल लाइट है वो ऊपर मिल रही है। बाकी यहाँ पे इंडिकेटर वगैरह सारी जो लाइट है वो यहाँ पे मिल जाती है। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसका जो है ब्लूटूथ आप लोगों को यहाँ पे कनेक्ट करना पड़ेगा। सारा जो खेल है वो यहीं से स्टार्ट होता है दोस्तों। आप लोग जब भी शोरूम पे जाओगे तो वो ही आप लोगों को से दो से ढाई हज़ार रुपये चार्ज करेंगे और आपकी जो बाइक है इसमें आपको GPS जो है वो बता देंगे कैसे एक्टिव होगा और यहाँ पर वो खुद अलग से लगा के देंगे। और वो जो है Tvs Raider का अलग से जो ऐप आता है जहाँ पर आप लोग ब्लूटूथ कनेक्ट करोगे उसी में जो है आप लोगों को दिखाई देगा, जिससे क्या होगा कि आप लोग जो है आपकी बाइक को ट्रैक कर पाओगे। एग्जिट लाइव लोकेशन, भले ही आपकी बाइक कहीं पे भी हो, ऐसा नहीं है कि आप लोग पाँच सात दस सौ मीटर की रेंज में होगे तो ये आप लोगों को पता चल पाएगा। बाकी यहाँ पे जो जिसने मुझे ये इन्फॉर्मेशन दी है शोरूम वाले ने, उसके जो नंबर है उसके जो नंबर मैं नीचे आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेकआउट कर लेना, उनके नंबर आप लोगों को मिल जाएगा, उससे आप लोग डायरेक्टली कांटेक्ट कर लेना ताकि वो आपको और अच्छे से समझा सके। बाकी यहाँ पे दो से ढाई हज़ार रुपये आपको एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे जब आप लोग इसका जो GPS वाला प्लान लोगे तो। और उससे क्या होगा, आप आपकी बाइक की लाइव लोकेशन देख सकते हो, राइडिंग जो हिस्ट्री है वो देख सकते हो। आपकी बाइक अगर कोई चोरी करके ले भी गया तो वो जो GPS है वो आपकी बाइक को ट्रैक करके बता देगा कि आपकी जो बाइक है वो कहाँ है। अब यहाँ पे ये सिस्टम होगा दोस्तों, वो उसमें कुछ डिवाइस में कुछ पता नहीं चिप लगेगी या क्या लगेगा वो, हालांकि आप लोग उससे उसी से कांटेक्ट करके पूछ लेना, क्योंकि यहाँ पे उसने बस जल्दीबाजी में मुझे बताया और उसी के ऊपर जो ये वीडियो है वो मैं बना रहा हूँ। तो जैसे ही आप लोग जो है आपकी बाइक जो है कोई चोरी करके लेकर जाएगा तो आपकी जो लोकेशन है लाइव लोकेशन वो आपको हर जगह की शो अप हो जाएगी। इसमें ये सिस्टम नहीं है कि आप लोग हज़ार मीटर की रेंज पर होगे, दो हज़ार पे, जहाँ पे भी आपकी बाइक होगी वो एग्जैक्ट आपकी जो लोकेशन है वो आपके मोबाइल में मिल जाएगी। बाकी आप लोग नीचे नंबर पे जाके कांटेक्ट कर लेना, वो आपको और अच्छे से जो है एक्सप्लेन कर देगा इन सारी चीज़ों के। और हो सकता है तो एक दो दिन में मैं इसका फुल वीडियो लेके आऊँगा, उनको साथ में भी लेके आऊँगा, तो उसमें भी आप लोगों को पता चल जाएगा। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही दोस्तों, जो एक छोटी सी जानकारी थी वो मैंने आपको दे दिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना।